हलो गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल मैं हूँ सीमा आज अगेन मैं बैंगल बनाने वाली हूँ अपनी साड़ी का सेट तो बने रही है मेरे साथ एंड देखते रही है ये वीडियो एंड तक तो ये साड़ी है मेरा एंड इसका इस पे के मैचिंग मुझे बैंगल बनाना है तो बैंगल मैं जो बनाई हूँ वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा लेकिन थोड़ा कैमरे में उसका एक्जैक्ट कलर नहीं आया है तो जो की आपको आगे देखने को मिलेगा तो इस तरह का बैंगल था न ये फ्लावर बना बना हुआ है तो इसमें इस तरह से फ्लावर बैंगल में भी बनाई हूँ वो फ्लावर मel में कुंदव श्टोन से बनाई हूँ तो एंड अमट्राई कि Week 225 टो कुछ फ्लावर तो ऐसे मलम मैंचिंग के बन गये हैं विड़को 뉴스 नहीं बन पायए तो चलिये बैंगल बनाना हम सुरू करते हैं और नहीं उसकें। को तो सबसे पहले मैं त्रेद को रोल-डोल करना ये इस टाइब से करने आपको ऐसे डेंड उसने ग्लू लगाना ईह फैसे ट्रेड से ही बैंगल को पूरे बैंगल को कभर नहीं चा्र चार्ज बेंगल सेट बनके रेडि वोगया है उससे ऊपर हम फ्लावर बनाएंगे तो फ्लावर हम इस कुंदन से बनाएंगे इसको कुंदन बोलते हैं क्या बोलते हैं साथ कुंदन तो हम इस कुंदन से फ्लावर को बनाएंगे सबसे पहले मैं एलो क्लर का बना रही हूँ अब इतना कुछ करने के बाद अब भी मुझे इन कंप्लीट सा लग रहा था तो मैं क्रिम कोल्डेन कलर का धागा ली हूँ एंड इस धाग से मैं जिग जाग वाला पैटर्न बनाऊंगी और यह थागा बहुत ही आपको मिनिमुम साथ लेना है बहुत ही थोड़ा सा लेना है उसके बाद आपको इस तरीके स कवर करना है पूरे बैंगल में आपको इस तरीके से कवर करना है आप कवर करते जाएए यह जिग जाग वाला पैटर्न अपने आप ही बन जाएगा पूरे इतना कवर करने के बाद अगेन आपको उल्टे साइड से फिर से सुरू करना है अब इसके एंड में हम ग्लू लगाकर एंड उसे स्ठीक कर देंगे जो बचा हुआ धागा रहेगा थ्रेड रहेगा उसे हम कट कर देंगे यहां पर मैं आपको फ्लावर दिखा रही हूँ कि सेम इसी तरीके से फ्लावर बना हुआ है एंड ऐसा ही फ्लावर मैं चूडी में भी बनाई हूँ अब इसका बॉर्डर जो है वो रेड कलर का था तो मेरे पास मार्केट से खरीदा हुआ चूडी था रेड कलर का तो उसी को मैं आगे पीछे सेट लगा दी हूँ और पूरा सेट आपको आगे के वीडियो में देखनी को मिलेगा परम प्रेम मैं राधिका क्रिशना परम उल्हास मधुर मिलान के एक्षन आपकी ये वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो अच्छा लगो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिएगा